दोस्तों मैं धर्मेंद्र कुमार अपने YouTube channel DK Techno 52 में आपका स्वागत करते हैं दोस्तों, और आशा करते हैं कि आप कुशलता से मस्त होंगे। दोस्तों आज मैं अपनी वीडियो में कवर करने वाले हैं, मेरे वीडियो का सब्जेक्ट है कि यदि आप YouTube चलाते हैं, यदि आपका YouTube नहीं चलता है, कोई सेटिंग गड़बड़ हो गई है या 404 रिकॉर्ड not found दिख रहा है दोस्तों, तो आप किस तरह से उसका सोल्यूशन निकालेंगे। 100% सोल्यूशन लेकर के आए हैं दोस्तों। यदि आपका YouTube not working कर रहा है तो आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। वीडियो को स्किप मत करिएगा क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगता है दोस्तों। एडिटिंग करिए, फिर इसके बाद रिकॉर्डिंग करिए, आप समझ सकते हैं मैं कहना क्या चाहता हूं दोस्तों। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। आपको करना क्या है दोस्तों, आपको सर्वप्रथम आ जाना है सेटिंग में। दोस्तों एक उपाय मैं तीन चार तरह से आपको बता देता हूं, किसी न किसी प्रकार से आपका YouTube का प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा दोस्तों। सर्वप्रथम आपको स्क्रीन को एकदम ऊपर में स्क्रॉल डाउन करना है दोस्तों। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको करना क्या है, जो फ्लाइट मोड है इसका फ्लाइट मोड आपको ऑन कर देना है दोस्तों। और जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं, 1 2 4 मिनट 5 मिनट तक इसे छोड़ दें और जैसे ही आपकी बर्दाश्त का बांध टूटने लगे आप फ्लाइट मोड को ऑफ कर दें दोस्तों। जैसे ही आप फ्लाइट मोड को ऑफ करते हैं यह आ जाता है नेटवर्क मोड में और आप चेक करेंगे, हो सकता है कि आपका यूट्यूब चलने लगे दोस्तों। यदि आपके पास ऐसा भी नहीं, आपका फिर भी यूट्यूब चल रहा है दोस्तों, तो आपको करना क्या है, सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप सेटिंग ओपन करते हैं दोस्तों, आपको क्या करना है, आपको ऐप्स दिख रहा है दोस्तों। आप यहाँ देख रहे हैं कि मेरा ऐप्स यहाँ पे दिख रहा है दोस्तों, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐप्स पे क्लिक करते हैं दोस्तों, आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और पड़ताल कर लेनी है कि मेरा यूट्यूब कहाँ पर विद्यमान है दोस्तों। और जैसे ही आपको यूट्यूब दिखेगा, यहाँ देखिए मेरा यूट्यूब आ गया है दोस्तों। यहाँ देखिए मेरा यूट्यूब दिख रहा है, भली भांति देख सकते हैं दोस्तों। आपको इसी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ ऊपर में एक आइकन दिख रहा है फोर्स स्टॉप का। फोर्स स्टॉप पे आप क्लिक कर देंगे दोस्तों, आपकी समस्या ख़त्म हो जाएगी। यदि फिर भी समस्या नहीं ख़त्म होती है दोस्तों, तो आपको यहाँ एक आइकन दिख रहा है, ऑप्शन दिख रहा है दोस्तों स्टोरेज का। स्टोरेज पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप स्टोरेज पे क्लिक करते हैं दोस्तों, इस तरह का आइकन खुल जाता है और यहाँ आपको क्या करना है, ऊपर में क्लियर डाटा पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लियर डाटा पे क्लिक करते हैं दोस्तों, यह ओके का ऑप्शन मांग रहा है। जैसे ही आप ओ-, ओके करेंगे, आपका जितना भी अननोन साइट था वह सब डिलीट हो जाएगा और आपका यूट्यूब चलने लगेगा दोस्तों। तो यह उपाय हो गया। इस तरह से आप अपने, अ, यूट्यूब को वर्किंग में ला सकते हैं दोस्तों।
और इसके बाद फिर भी आपका नहीं ठीक होता है दोस्तों तो आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद परमिशन पे क्लिक करना है। परमिशन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, जितनी भी परमिशन है आप दे देंगे दोस्तों। आप यहाँ से देख सकते हैं एक एक करके परमिशन आपको दे देना है, आपका यूट्यूब हंड्रेड परसेंट वर्क करने लगेगा दोस्तों। यदि इतने से भी बात नहीं बनती है तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में आ जाना है। यहाँ देखिए मेरा प्ले स्टोर दिख रहा है दोस्तों, आपको प्ले स्टोर पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्ले स्टोर पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ सर्च बार में टाइप करना है यूट्यूब। यहाँ देखिए मेरा यूट्यूब आ गया है दोस्तों, आपको यूट्यूब पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यूट्यूब पे क्लिक करते हैं आपका इंटरफेस कुछ इस तरह से खुल के आ जाएगा और अपडेट मांग रहा है दोस्तों, यहाँ आपको अपडेट कर देना है। जैसे ही आप अपडेट करेंगे दोस्तों, नीचे एक ऑप्शन आएगा ज्वाइन का, आप उसे ज्वाइन कर लेंगे। इसके बाद आप, आप यूट्यूब खोलेंगे दोस्तों, आपका यूट्यूब चलने लगेगा। यदि इतने के बाद भी आपका बात नहीं बनता है दोस्तों तो आपको क्या करना है, एक बार मोबाइल को स्विच ऑफ करके इसके बाद स्विच को खोल देना है दोस्तों। जैसे ही आपका मोबाइल ऑन होता है आपका काम चलने लगेगा और यूट्यूब चलने लगेगा दोस्तों। इससे भी बात नहीं बनता है दोस्तों तो आपको क्या करना है, पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करना है। पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करते हैं, जैसे आप स्विच आप ऑन ऑफ करते हैं, सैमसंग में तो बिल्कुल सीधा है, इसके बाद रियलमी, रेडमी, ओप्पो, वीवो में जो फंक्शन हो आप उसे रीस्टार्ट पे क्लिक करके एक बार मोबाइल फ़ोन को आप रीस्टार्ट कर देंगे दोस्तों। जैसे ही आप मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करते हैं आपकी बात बन जाएगी और आप यूट्यूब खोलेंगे दोस्तों तो आपका यूट्यूब बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वर्क करने लगेगा दोस्तों। आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा यूट्यूब बिल्कुल खुल चुका है और यह देखिएगा हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो I hope कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों। यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आया है तो मेरे Dktechno52 channel YouTube को लाइक करें, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करें और घंटे का बटन दबा के दोस्तों ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दें ताकि मेरी हेल्पफुल वीडियो आपको पहुंचती रहे और अधिक जानकारी आपको मिलती रहे दोस्तों। क्योंकि यह डिजिटल इंडिया है, डिजिटल इंडिया में यदि आप कुछ जान रहे हैं तो अच्छी बात है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।